असला इंकुम हाई आपके साथ लोशन के रिव्यू शेयर करने वाली हूँ जो कि काफी एफेक्टिव और काफी अच्छा रिस्पॉंस देता है हमाली स्किन को युकि विंटर सीजन चल रहा है तो लोशन और मॉश्राइजर की जरुवत हर इनसान को है यह संसीटीव स्किन हो लेकिन आज मैं जिसका रई उक्सकी रिचा रेवियू करने वाली दमीच के लिए वे स्किन रहने काते लिए है तो पहला नहीं लोशन हले लेकिन उसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आकन को प्रेस करें ताकि इन फूचर मेरे वीडियो का आने वाला कोई भी नॉटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो लाइक करें शेयर करें अपनी फैमिल और फ्रेंज में और कमेंट करना तो बिल्कुल भीना भूलें तो चलिए नॉ लेस्ट स्टार्टेग यह हैं दोनों लोशन यह हैं निव्या ओयन लोशन एंड यह हैं हिमालिया का रिच कोका बटर जो कि आप देख सकते हो और यह दोनों ही काफी अच्छे लोशन हैं ट्राइं डामेज इसकीन वालों के लिए तो चलिए मैं इसके बारे में बता देती हूं आपको तो पहला है यह है निव्या और अगर हम पैकेजिंग की बात करें तो आप यह इस तरह की पैकेजिंग में आपको रिसीव होगा यह लाइप परपल कलर है और यह डाक ब्लू कलर का इसका कैप है और इस तरह से आप देख सकते हैं और इसका जो लोशन है यह इस तरह से खूल जाएगा तो बात करते हैं अब हम इसके प्राइस की फ्रेंड तो यह मुझे 2.40 का रिसीव हुआ है मतलब मैंने 2.40 का परचेस किया है मार्केट से बिग बजार से और आप लोग इसे ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं क्योंकि यह ऑनलाइन भी हर जगा अवालेबल है और काफी जादा हैवी डिसकाउंट भी मिल रहा है इस पर जैसे कि मैंने अमाजॉन वगरा पर देखा था तो वहां पर इसमें 135 का यह आपको रिसीव होगा और जो इसकी परचेस कॉंटिटी है फ्रेंड्स हो है 200 ml तो आप लोग देख सकते हैं वहां पर भी यह 200 ml का ही है पर 1.35 का पढ़ रहा है पर मैं मार्केट के थी तो मैंने वहां से रिसीव कर चुकी तो इसके बाद में पता चला था कि ऑनलाइन पर यह काफी हैवी डिसकाउंट में चल रहा है तो अब हम बात करते हैं इसकी फ्रेंड्स की तो बहुत अची है लाग इस जैसमीन और मैं इ तो यह तीनों ही इंग्रेंट्स हमारे इसकीन के रहे काफी ज्यादा एंग्रेंट्स है तो चलिए अब बात करते हैं इसके टेक्चर की तो इसका जैल बेस लगता है और मैं दिखा देती हूं थोड़ा सापको लेकर देख सकते हैं और इसमें थोड़ा सा ट्रांस्पैन मुझे यह थोड़ा सा जैल टाइप ही लगता है क्योंकि मेरी स्किन को तुरंथ स्किन में एब्सॉर्ब हो जाता है और काफी हेल्दी फील कराता है काफी ग्लॉइंग फील कराता है और डीपली मॉश्चराइज करता है माली स्किन को तो मैं से रोज यूज करती हूं डेली कितना ग्लोइंग भी फील करा रहा है यह तो मैंने भी हैंड पर लगाया यह फेस पर लगा कर देखो कि तो इसका कितना अच्छा लुक आएगा तो फ्रेंड्स यह था हमारा निव्या का ओलिंग लोशन जो की अभी यह न्यू पैक में आया है बाकी इसकी जो पैक है वह व हमालिया रिच कोका बटर बॉडी क्रीम जो की काफी ज्यादा एफेक्टिव है यह हमारे इसकीं के लिए और मैं इसे नाइट क्रीम की तरह यूज करती हूं तो कि इसका जो टेक्च्चर है फ्रेंड्स वह थोड़ा थिक है निव्या काफी जेल बेस है और यह काफी थिक है जो दिखा देती हूं आपको यह देखिए इससे मैंने काफी जो कर लिया थिया लेकर Bonnie रिंगए लेकर दिखा देती हूं इसका जब यह दैख सकते हो इसमें यह प्रांस्परैंशी नहीं है फ्रेंड्सू इन यह आप नाइट क्रीम की शक्र सक्ते हो इसे आप रात में सोन आपको पुरी फेस पे नेक पे हैंड पे बिल्कुल भी ट्राइनेस नहीं होगी आफटर फेश वास भी आपको जल्दी लोशन की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना अच्छा रिस्पॉंस दे रही है यह कि रिंग अगर आपकेचिंग की तो आप शाएम पाकेचीं से पेकचां में है तो यह कीछो抓 नाम ही हिमालया रिच कोणा बटर है और इसमें बटर भी अड़ है तो आप जान सपते हो बटर कितना स्मूदी होता है सिल्की टाइप होता है तो हमारी स्किन भी कुछ इसी तरह से हो जाती है इसको यूज करने के बात करते हैं इसके प्राइस की तो यह मुझे 255 का रिसी हुआ है यारि कि 250 पर का मैंने से परचेस किया है बीक बजार से इसमें बटर औ को का दोनों ही एड है तो यह काफी नाइट क्रीम की तरह यूज कर सकते हो और अगर हम बात करें इसके फ्रेग्रेंस की फरेंगे तो विलकुल इसके फ्रेंग्रीड की तरह ही है आप जब इससे लगाओंगि तो आपको चोपलेटीं फील होगा की यह आपने चॉकलेट खारा की यह तहा है तो यह था हीमाल्य और इसे आप मॉर्निंग में यूज करें, डे में यूज करें, इवनिंग में यूज कर सकते हो, वागर नाइट में आपको जब भी यूज करना है, तो आप यही यूज करें, इसे काफी अच्छा response मिलेगा आपकी skin को, ट्राइनल तो बिल्कुल भी खतम हो जाएगी, बिल्क